इफ्तार के लिए स्पेशल chicken lollipops बना रहे हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। Make and freeze recipe है, बनाने में बेहद आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी से ये chicken lollipops जो है वो बनकर रेडी हो गए। तो चलिए बनाते हैं इफ्तार के लिए स्पेशल chicken lollipops की ये रेसिपी। तो chicken lollipops बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है 500 ग्राम बोनलेस चिकन और इसके साथ साथ हड्डी थी वो भी हम इसमें डाल देंगे क्योंकि हमें ये चिकन को बॉईल करके श्रेड कर लेना है। तो यहाँ पर ये जो चिकन के पीसेस थे हड्डी वाले वो भी मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसमें अब हम डालेंगे एक गिलास पानी और इसे हमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर हमें इसे बॉईल कर लेना है। तो ये मिक्स कर लेते हैं हम इसे। तो चलिए मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसे पूरा पानी जो है वो ड्राई होने के लिए रख देंगे ताकि चिकन जो है वो अच्छे से गल जाए। तो देखिए इस तरह से पूरा पानी जो है वो ड्राई हो चुका है, चिकन अच्छा सा गल गया है। तो हम इसे ठंडा करने के बाद इस तरह से श्रेड कर लेंगे। देखिए तो आप इसे श्रेड करके पहले से ही चिकन को रख सकते हैं। तो ये चिकन सारा हमने इसी तरीके से श्रेड कर लेना है। तो इस तरीके से हमें सारे चिकन को जो है वो श्रेड कर लेना है। देखिए बेहद आसान है। और उसके बाद अब हमने ये हड्डियां जो थी ना उसे अलग निकाल लिया है और बाकी का चिकन जो है वो इस तरह से हमने श्रेड करके रख लिया है। अब इसमें जाएगा बॉईल आलू। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से देखिए आलू को बॉईल कर लिया था। तो ये आप ये ऐसे आलू कट कर ले और इसे बॉईल कर ले। और ये लगभग मैंने लिए थे पाँच मीडियम साइज़ के आलू और उसे अब हम मैश कर लेंगे। तो चलिए आलू को हम इस तरह से मैश कर लेते हैं। तो ये सारे आलू को हमने कर लिया है मैश और जो हमने बॉईल श्रेड करके रखा हुआ था चिकन को, वो श्रेडेड चिकन हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो ये सारा चिकन जो श्रेड किया हुआ था वो हमने ऐड कर लिया है। उसके साथ साथ इसमें जाएगा तीन हरी मिर्च का पेस्ट, हाफ टी स्पून भुने हुए जीरे का पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून ऐड करेंगे रेड चिली फ्लेक्स, नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार, हाफ टी स्पून ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया हमें इसमें डाल देना है। उसके साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून ब्रेड क्रम्स। अब इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरीके से मिला देना है। तो चलिए सारी चीज़ें, मसाले हमने डाले हैं, बॉयल आलू किए हुए, चिकन ऐड किया है, मसाले जो सारे ऐड किए हैं उसे हमें अच्छी तरीके से देखिए यहाँ पर इस तरह से मिला देना है। देखिए तो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर ली है। अब हम इसके बॉल्स बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसके बॉल्स बना लेते हैं। तो आपको इस तरह से थोड़ा हाथों पर बैटर ले लेना है और इसे अच्छा सा टाइट दबाते हुए इसे गोल शेप देना है इस तरह से। ये देखिए तो यहाँ पर इस तरह से देखिए हमने जो गोल शेप दे दिया है, जैसे हम बॉल्स बनाते हैं वैसे ही हम इसके बॉल्स बना देंगे और सारे हमने बॉल्स जो है वो इसी तरीके से रेडी कर लेना है। तो देखिए साइड बाय साइड हम ये सारे बॉल्स जो है वो इसी तरीके से रेडी कर रहे हैं। तो आप चाहे तो इस तरह से बॉल्स जो है वो बना दे या और आगे की भी हम प्रोसेस बताएंगे कि आप कैसे इसे make n freeze भी कर सकते हैं। तो ये देखिए सारे हमारे बॉल्स जो है वो हो चुके हैं रेडी। वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर भी कर देना। अब मैंने एक अंडा फेंट लिया है और थोड़ा सा नमक डालकर, तो ये अंडे को हमने इस तरह से अच्छे से फेंट लेना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बॉल्स रेडी करके रखे हुए हैं, ये बॉल्स अंडे में अच्छे से हमें इसे डिप करना है। सब तरफ हम इसमें अंडा अच्छे से लगा देंगे और उसके बाद हम इसमें ब्रेड क्रम्ब से इसे कोट करेंगे। तो ये हमने साइड में ब्रेड क्रम्ब रखे हुए हैं और इसे हमें अच्छे से इस तरह से देखिए इस पे लगा देना है। और सारे जो हमने बॉल्स रेडी किए हुए हैं ना, उसे हम ऐसे ही अंडे और ब्रेड क्रम्ब से इस तरह से कोट कर लेंगे। अब जब अंडा और ब्रेड क्रम्स आप लगा देंगे, फिर आप इसे कोई भी एयर टाइट कंटेनर हो या फिर जिप लॉक बैग में डालकर आप इसे रख सकते हैं, ताकि आपको जब इफ्तार के वक्त फ्राई करना हो तब आप इसे निकाल कर फ्राई कर सकते हैं। यानी ये make n freeze भी रेसिपी है जिसे आप इफ्तार में पहले से बनाकर रख दीजिए और इफ्तार के वक्त इसे गर्मा गर्म फ्राई कर लीजिए। तो बस आपको लास्ट तक यहाँ पर ये प्रोसेस करना है। इस तरह से अंडा लगाने के बाद ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरीके से कोट कर लेना है। अब हम इसे करेंगे फ्राई। तो तेल हमने गरम करने रख दिया था। अब तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसे एक के बाद एक ऐड करते जाएंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मीडियम हॉट तेल हमने गरम किया है। अब अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम बॉल्स को फ्राई करेंगे। देखिए अलट पलट करते हुए हमें अच्छे से इस तरह से फ्राई करना है। जैसे आप देख सकते हैं कलर जो है वो चेंज हो रहा है, तो अलट पलट करते हुए हम इसे इस तरह से तेल में फ्राई करेंगे ताकि हर तरफ से जो है वो हमारे जो लॉलीपॉप्स है वो अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। और ये देखिए इस तरह से गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमने फ्राई कर लिया है। तो सारे लॉलीपॉप्स जो है वो हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितने बेहतरीन ये बनकर रेडी हुए हैं। तो चलिए सारे लॉलीपॉप्स को हम इसी तरीके से कर लेते हैं फ्राई। और सारे लॉलीपॉप फ्राई करने के बाद हम इसे इस तरह से निकाल लेंगे प्लेट में। अब हम इसे थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे इस तरह से मायोनीज के साथ, या तो आप इसे सॉस के साथ या इस तरह से मायोनीज के साथ गार्निश कर ले और फिर गर्मा गर्म हम इसे सर्व करेंगे। ये देखिए, तो ये मायोनीज इस तरह से हमने इसके ऊपर लगा दी है।
और जो टूथपिक होती है ना, उसे हमें इस तरह से टूथपिक सारी इस पे लगा देनी है। और ये हमारे chicken lollipops बनकर रेडी हो गए हैं, जो बच्चों और बड़ों दोनों को बेहद पसंद आएंगे। इफ्तार की एकदम स्पेशल रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप आसानी से बना पाएंगे। Make and freeze है, आप पहले से बना कर रख दीजिए और इफ्तार के वक्त इसे फ्राई कर लीजिए। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त से हमारे chicken lollipops बनकर रेडी हो चुके हैं। ये देखिए, ऊपर से एकदम क्रिस्पी और खाने में अंदर जो हमने बहुत सारा चिकन भरा हुआ है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप इसे गर्मा-गर्म इस तरह से सर्व करें सॉस के साथ या मायोनीज के साथ या फिर चटनी के साथ। तो आज की हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हो तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा।